Welcome back guys to our YouTube channel digital तैयारी। मेरा नाम है चेतन पारिक। Rs Agrwal की हिंदी वाली बुक चल रही थी। चैप्टर कौन सा चल रहा है? Profit loss part number two हम शुरू करने वाले हैं। तो देखते हैं क्या है पहला सवाल इस पार्ट में। पहला सवाल हमारे पास है, कोई वस्तु एक्स रुपए में बेचने पर पंद्रह परसेंट हानि होती है। इसी वस्तु को रुपए वाई में बेचने पर पंद्रह परसेंट का लाभ होता है। तो ये कह रहा है कि y minus x और y plus x में क्या अनुपात है, ये ज्ञात करो। ठीक है, ये आपको फाइंड करना है। अब यहाँ पे एक चीज़ है, इस टाइप का एक सवाल हमने लास्ट पार्ट में भी किया था कि मान लो ये x है विक्रय मूल्य, आपने 15 परसेंट हानि पर बेचा है, इसका मतलब पिचासी यूनिट्स में बेचा है एक तरीके से, है नहीं, पिचासी यूनिट्स में बेचा है। तो x में पिचासी यूनिट का भाग लगाते ही एक यूनिट का भाव मिल गया, एक यूनिट का कितना वैल्यू है वो मुझे मिल गई। इसको जैसे ही मैं 115 से गुणा करूँगा, क्योंकि 15 परसेंट का लाभ हो रहा है, जैसे ही मैं 115 से गुणा करूँगा तो मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी 15 परसेंट प्रॉफिट पर जो विक्रय मूल्य होने वाला है वो मुझे मिल जाएगा। तो ये किसके बराबर होगा? तो ये बराबर हो गया y के। ठीक है, अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। पाँच से काटा सत्रह बार में कट गया, पाँच से काटा तेईस बार में कट गया। ठीक है, यहाँ से x बटा y का जो मान है वो कितना मिल गया? तो वो मुझे मिल गया सत्रह बटा तेईस। कितना मिल गया? सत्रह बटा तेईस। ये x बटा y का मान मिल गया, x बटा y का मान मिल गया, यहाँ पे रख लो और सॉल्व कर लो, या फिर यहीं पे वो लगा दो, कॉम्पेंडो डिमेंडो लगा लो, ठीक है, योगांतर अनुपात, या फिर वैल्यू रख लो वहाँ पे, एक कोई भी चीज कर सकते हैं। तो y minus x तेईस माइनस सत्रह कितना हो जाएगा? छह, और y plus x दोनों को जोड़ लो कितना? चालीस। अनुपात कितना हो गया? तीन बटा बीस। तीन बटा बीस यानी क्या? तीन बटा बीस यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो अगला सवाल क्या है। अगला सवाल मेरे पास है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का अनुपात इतना है तो लाभ क्या? देखो बहुत फर्जी सवाल है ये तो, अब तक आपने कर भी लिया होगा। कितना होगा? पांच परसेंट डायरेक्ट लगा दें। ठीक है, क्यों? क्योंकि बीस रुपए की चीज तेईस रुपए में जा रही है, या सॉरी इक्कीस रुपए में जा रही है। एक रुपए का लाभ किसके ऊपर? बीस के ऊपर। एक बटा बीस को फ्रैक्शन, फ्रैक्शन है, प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा किया, कितना मिल गया? पांच परसेंट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है, सौ रुपए में बेचने पर, किसी वस्तु को सौ रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति को बीस रुपए का लाभ होता है, तो उसका लाभ प्रतिशत कितना है ये ज्ञात करो। बीस रुपए का लाभ हुआ, ठीक है, बीस रुपए का लाभ हुआ, विक्रय मूल्य कितना है? सौ, तो क्रय मूल्य कितना होगा? विक्रय मूल्य में से लाभ को घटा लोगे तो क्रय मूल्य मिल जाएगा, सौ में से बीस घटा लोगे तो अस्सी रुपए मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे रख देंगे अस्सी। हमेशा प्रॉफिट और लॉस किस पर निकाला जाते हैं? सीपी के ऊपर निकाला जाता है, इसलिए नीचे क्या लिख दिया? सीपी लिख दिया। अगर कोई निकालता है एसपी के ऊपर तो वो गलती से निकालता है। कई बार सवाल भी आते हैं कि दुकानदार ने एसपी पर अपना लाभ निकाला तो इतना निकला, सीपी पर निकाला तो इतना निकला, तो सवाल आते हैं। लेकिन नॉर्मली प्रॉफिट जो है ना वो किस पर निकाला जाता है? सीपी पर निकाला जाता है। अब ये कितना हो गया? ये एक बटा चार हो गया। एक बटा चार का मतलब कितना हो गया? एक बटा चार का मतलब पच्चीस परसेंट हो गया, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है देखो, अगला सवाल है, एक सोफे को उन्नीस हजार आठ सौ रुपए में बेचने पर दस परसेंट का लाभ होता है तो उसका क्रय मूल्य कितना है?
दस परसेंट का लाभ हुआ मतलब दस की चीज़ ग्यारह में गई। ये ग्यारह नहीं, एक्चुअल में विक्रय मूल्य कितना है? ये है उन्नीस आठ सौ। कितना गुणा किया आपने ग्यारह को? तो आपने यहाँ पे एक आठ डबल ज़ीरो, अठारह सौ गुणा किया। तो इसको भी अठारह सौ से गुणा कर लोगे कितना मिल जाएगा? अठारह हज़ार। तो ये आ गई मेरे पास सीपी यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है? आगे बढ़ते हैं, देखो ये रहा अगला अगला सवाल। किसी वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर पच्चीस प्रतिशत हानि पच्चीस प्रतिशत हानि होती है तो विक्रय मूल्य ज्ञात करो। सॉरी, क्रय मूल्य ज्ञात करो। पच्चीस प्रतिशत हानि हो रही है मतलब चार की चीज़ तीन में गई। ये तीन नहीं है, कितना है? सिक्सटी नाइन पॉइंट तीन ज़ीरो। विक्रय मूल्य कितना है? सिक्सटी नाइन पॉइंट तीन ज़ीरो है। कितना गुणा किया यहाँ पे? तो यहाँ पे देखो तेईस पॉइंट दस गुणा किया तो इसको भी कर लो तेईस पॉइंट दस गुणा। कितना मिल जाएगा? ज़ीरो, चार, बारह, यहाँ पे एक और यहाँ पे नौ। पॉइंट यहाँ पे लगा दें, दो संख्या के बाद यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे नहीं। तो बारानवे पॉइंट चार, बारानवे पॉइंट चार नहीं है, कैलकुलेशन गड़बड़ है, चेक करते हैं वापस। उन्नीस पॉइंट साठ है ये। ये कितना है? साठ है, साठ। साठ है इस वजह से यहाँ पे कितना आएगा? ये दो आएगा। यहाँ पे भी कितना आएगा? दो आएगा। यहाँ पे कितना आ जाएगा? आठ आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर होगा। ठीक है? सिंपल सवाल है ये भी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। ये रहा। एक वस्तु को इतने रुपए में बेचने पर 25 प्रतिशत की हानि होती है तो वह किस मूल्य पर बेचे ताकि 25 प्रतिशत का लाभ हो? तो साढ़े चार सौ, ठीक है, साढ़े चार सौ पिचहत्तर प्रतिशत की हानि है मतलब सॉरी पच्चीस प्रतिशत की हानि है मतलब पिचहत्तर यूनिट्स में बेचा गया है। ठीक है, अगर सौ रुपए का क्रय मूल्य माने, पच्चीस प्रतिशत की हानि हो रही है तो विक्रय मूल्य कितना? पिचहत्तर रुपए। एक्चुअल विक्रय मूल्य कितना? साढ़े चार सौ। तो साढ़े चार सौ में पिचहत्तर का भाग लगाते ही एक यूनिट की वैल्यू मिल गई। मुझे कितने यूनिट की वैल्यू चाहिए? 125 यूनिट की वैल्यू चाहिए, क्योंकि 25 परसेंट का लाभ हो रहा है। इसलिए मैंने 125 से गुणा कर दिया। इसको सॉल्व कर देते हैं फटाफट। 25 से तीन बार में 25 से पाँच बार में तीन से डेढ़ सौ बार में और डेढ़ सौ इंटू पाँच, साढ़े सात सौ, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है, एक कुर्सी को 720 रुपए में बेचने पर एक दुकानदार को 25 परसेंट हानि होती है तो वह कुर्सी को कितने रुपए में बेचे ताकि 25 परसेंट का लाभ हो? 720 रुपए में बेचा, यह है एक्चुअल। लेकिन इन रेशियो देखें तो कितना, मान लो सीपी सौ यूनिट्स की थी, मान लो सीपी सौ यूनिट्स की थी 25 परसेंट की हानि हो रही है तो विक्रय मूल्य कितना, पिचहत्तर यूनिट्स का। तो अगर मैं 720 में पिचहत्तर यूनिट्स का भाग लगा दूँगा तो मुझे एक यूनिट की वैल्यू मिल जाएगी। मुझे कितने यूनिट की वैल्यू चाहिए? 125 यूनिट की वैल्यू चाहिए, क्योंकि मुझे 25 परसेंट का लाभ करवाना है। यहाँ से मुझे मिल जाएगी न्यू एसपी, ठीक है? 25 से काट लो तीन बार में 25 से काट लो पाँच बार में, तीन से इसको काट लो दो, चार, ज़ीरो बार में, चौबीस इंटू पाँच कितना? 120 और पीछे एक ज़ीरो, बारह सौ। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल।
किसी वस्तु को 20 परसेंट लाभ पर बेचने से उसे 20 परसेंट हानि पर बेचने की तुलना में साठ रुपए अधिक प्राप्त होते हैं। तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, ये ज्ञात करो। क्रय मूल्य कितना है, ये ज्ञात करो। देखो, इसको ऐसे करते हैं 20 परसेंट का मतलब एक बटा पाँच, बीस परसेंट का मतलब कितना, एक बटा पाँच। प्रॉफिट हो रहा है, इसका मतलब पाँच की चीज़ छह में गई, पाँच की चीज़ कितने में गई, छह में पाँच रुपए सीपी है, छह रुपए क्या है, एसपी है, ठीक है। आगे, बीस परसेंट की हानि हो रही है मतलब एक बटा पाँच, यानी पाँच की चीज़ इस बार कितने में गई, चार में गई। ये जो एसपी है वो कौन सी वाली एसपी है, प्रॉफिट पर बेचने पर जो एसपी मिली वो है। अब जो एसपी लिखने वाला हूँ वो लॉस पर बेचने पर जो एसपी मिली वो है। तो इस बार आपने पाँच की चीज़ कितने में बेची, चार में बेची, क्योंकि एक रुपए का लॉस हो रहा है। पाँच की चीज़ कितने में बेची, चार में बेची। सीपी तो वो क्यों है, एसपी चेंज कर दी। अब ये सवाल कह रहा है कि साठ रुपए अधिक मिलते हैं, कितने मिलते हैं, साठ रुपए अधिक मिलते हैं। यानी ये कह रहा है कि इन दोनों का जो गैप है ना, आप पहले हानि पर बेच रहे हो, फिर आप अचानक लाभ पे बेच रहे हो, तो ये जो दो यूनिट्स है ना वो एक्चुअल में दो यूनिट्स नहीं है, एक्चुअल में ये साठ यूनिट्स है। तो दो से साठ कैसे मिला, इंटू तीस करने पर। तो सीपी निकालने के लिए सीपी को इंटू इंटू तीस कर लो, कितना मिल जाएगा, डेढ़ सौ। डेढ़ सौ यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है देखो, अगला सवाल है मेरे पास, ए ने कोई वस्तु बी को 25 परसेंट लाभ पर बेची, बी ने वह वस्तु सी को 20 परसेंट लाभ पर बेची, सी ने डी को 10 परसेंट लाभ पर बेची। यदि डी ने इसे इतने रुपए में खरीदा तो ए ने उसे कितने रुपए में खरीदा था। चार जनों की बात हो रही है, A B C D. A ने बी को 25 परसेंट लाभ पर बेचा, मतलब चार की चीज पाँच में। बी ने सी को 20 परसेंट पर बेचा, 20 परसेंट का मतलब पाँच की चीज छह में, यही होता है 20 परसेंट मतलब एक बटा पाँच, पाँच के ऊपर एक यूनिट का प्रॉफिट मतलब पाँच की चीज कितने में गई, छह में। सी ने डी को 10 परसेंट के लाभ पर बेचा, 10 परसेंट का मतलब कितना होता है, एक बटा दस, दस परसेंट का मतलब कितना, एक बटा दस, यानी दस रुपए अगर सीपी है तो एक रुपए का लाभ है, दस रुपए अगर सीपी है तो एक रुपए का लाभ है, मतलब एसपी कितनी, ग्यारह। इन रेशियोज को मर्ज करना है, ठीक है, रेशियो को मर्ज कर लेते हैं। तो छह और दस का एलसीएम कितना, तीस, छह से तीस कैसा आया, पाँच गुणा करने पर, तो इस ऊपर वाली लाइन में जो भी है ना पाँच से गुणा कर लो, पाँच से गुणा कर लो पच्चीस, इसको पाँच से गुणा कर लो कितना, बीस। इसको किससे गुणा किया, तीन से, तो नीचे वाली लाइन में जो भी है तीन से गुणा कर लो, यही है ग्यारह, ग्यारह को तीन से करोगे कितना हो गया, तैंतीस। ये finally A B C D की परचेज प्राइस मुझे मिल गई, परचेज प्राइस का रेशियो मिल गया, सीपी का रेशियो मिल गया। डी ने उसने डी ने इतने रुपए में खरीदा था तीन सौ तीस में, मतलब ये जो तैंतीस है वो एक्चुअल में तैंतीस नहीं है, एक्चुअल में तीन सौ तीस है, कितना गुणा, दस गुणा। तो ये बोल रहा है ए का क्रय मूल्य कितना है, तो ए के क्रय मूल्य का दस से गुणा करवा लो, कितना मिल जाएगा, दो सौ मिल जाएगा। दो सौ मिल गया, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल है हमारे पास, एक दुकानदार चीनी को इस प्रकार बेचता है, चीनी को इस प्रकार बेचता है कि साढ़े नौ सौ ग्राम चीनी का विक्रय मूल्य एक किलोग्राम चीनी के क्रय मूल्य के बराबर है तो उसका लाभ प्रतिशत कितना है ये ज्ञात करो। ये क्या कह रहा है कि साढ़े नौ सौ ग्राम का जो भी विक्रय मूल्य है वो किसके बराबर है? हज़ार ग्राम, एक किलो का मतलब कितना? हज़ार ग्राम के क्रय मूल्य के बराबर है। ठीक है? यहाँ से ज़ीरो से ज़ीरो काट लो, पाँच से काटा बीस बार में, पाँच से काटा उन्नीस बार में। यहाँ से आप देख सकते हो सीपी बटा एसपी मिलेगा अपन को। कितना मिलेगा? ये एसपी अगर मैं उस तरफ़ भेज दूँ, ये बीस अगर इस तरफ़ भेज दूँ तो सीपी एसपी का रेशियो कितना आया? उन्नीस बटा बीस आया। ठीक है? कितना आया? उन्नीस बटा बीस। तो अगर उन्नीस की चीज़ बीस में जा रही है तो एक यूनिट का प्रॉफिट हुआ किस पर हुआ? उन्नीस पर हुआ। तो एक बटा उन्नीस। इसको परसेंटेज में चेंज करने के लिए सौ से गुणा करवा दो। ठीक है? अब इसके अंदर भाग लगाया मैंने, पाँच बार में पंचानवे तक चला गया, पीछे पाँच शेष फल बचा और बटा में उन्नीस। ये हो गया मेरा आंसर, पाँच सही पाँच बटा उन्नीस प्रतिशत, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है? आगे बढ़ते हैं, देखो अगला सवाल क्या है। अगला सवाल है मेरे पास कि यदि किसी निर्माता का लाभांश दस प्रतिशत है, थोक विक्रेता का लाभांश पंद्रह प्रतिशत है और फुटकर विक्रेता का लाभांश पच्चीस प्रतिशत है तो उस वस्तु का उत्पादन मूल्य क्या होगा जिसका फुटकर मूल्य बारह सौ पैंसठ है। तीन स्टेप के अंदर कोई चीज़ बनकर जा रही है। सबसे पहले तो प्रोडक्शन, उसके बाद कौन है? ये थोक विक्रेता है, होलसेलर, और उसके बाद फुटकर विक्रेता है यानी रिटेलर। तीन स्टेप पर बातें चल रही है। सबसे पहले जो निर्माता है यानी जो प्रोडक्शन कर रहा है वो दस परसेंट के लाभ पर बेचता है। दस परसेंट का मतलब एक बटा दस, यानी दस की चीज़ कितने में बेचता है? वो ग्यारह में बेचता है होलसेलर को। होलसेलर आगे फुटकर व्यापारी को पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेचता है। पंद्रह परसेंट को फ्रैक्शन में हम क्या लिखते हैं? तीन बटा बीस, यानी बीस की चीज़ कितने में जा रही है? तेईस में जा रही है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बीस की चीज़ तेईस में जाना। सही है यहाँ तक? इन रेशियोज को पहले मैं मर्ज कर लेता हूँ। इन रेशियोज को मैं मर्ज कर लेता हूँ तो कितना हो रहा है? दोनों का एलसीएम कितना मिल रहा है? 220 11 से 220 कैसे आया? इंटू बीस करने पर तो इसको इंटू बीस कर लो 200 20 से 220 कैसे आया? 11 से गुणा करने पर तो इसको कर लो 11 से गुणा कितना होगा? 33 तीन चला जाएगा 22 और तीन कितने? 22 और तीन 25 ये आ गया मेरे पास सबका रेशियो। आगे क्या हुआ? फुटकर विक्रेता का लाभांश 25 प्रतिशत है। फुटकर विक्रेता मतलब जो रिटेलर्स होते हैं, वो आगे ग्राहकों को, कंज्यूमर को बेचते हैं। कितने में? 25 परसेंट के लाभ पर। 25 परसेंट का मतलब कितना है? एक बटा चार। एक बटा चार का मतलब चार की चीज़ कितने में गई? पाँच में गई। चार की चीज़ पाँच में गई तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं चार की चीज़ पाँच में गई। फिर से इन दोनों रेशियोज को मर्ज कर लेते हैं, ठीक है? तो ये कितना हो जाएगा? हज़ार और बारह, एक हज़ार बारह। इसको चार से गुणा किया तो ऊपर वाली लाइन में जो भी है चार से गुणा कर दो, इसको चार से कर लेंगे एट एट ज़ीरो, इसको चार से कर लेंगे एट हंड्रेड। इसके बाद चार को आपने किससे किया? दो सौ तिरपन से गुणा किया तो पाँच इंटू दो सौ तिरपन कर लेंगे, कितना होगा? साढ़े बारह सौ, साढ़े बारह सौ और पंद्रह।
साढ़े बारह सौ और पंद्रह कितने हो गए? बारह सौ पैंसठ, ठीक है? ये फाइनली मुझे सबका रेशियो मिल गया। अब आगे क्या कह रहा है? फुटकर मूल्य कितना है? इतना है। हमारा फुटकर मूल्य भी कितना है? इतना ही है मतलब एक गुणा। तो प्रोडक्शन कॉस्ट कितनी है? प्रोडक्शन कॉस्ट इतनी है। इसको कर दो एक से गुणा तो आठ सौ को एक से गुणा करोगे आठ सौ ही मिलेगा। तो यही हमारा आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। आई बात समझ में? I hope अच्छी तरीके से सवाल समझ में आ चुका है आपको, और आप खुद भी साथ साथ में ट्राई कर रहे हो और एक सवाल को, क्योंकि जितने ज़्यादा प्रैक्टिस आप अपने हाथों से करोगे तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। नहीं समझ में आ रहा है, प्रॉब्लम कहीं पर आ रही है तो यहाँ पे देखो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है हमारे पास, अगला सवाल है कि एक दुकानदार रुपए एक प्रति अंडे की दर से एक सौ चौवालीस अंडे खरीदता है, ठीक है। एक रुपए के हिसाब से, एक रुपए पर एग के हिसाब से उसने कितने खरीदे? एक सौ चौवालीस अंडे खरीदे। आगे कह रहा है इनमें से 20 अंडे टूट गए, ठीक है, टूट गए, पीछे कितने बचे? एक सौ चौबीस अंडे बचे। वो क्या करता है, शेष अंडों को एक पॉइंट बीस रुपए प्रति अंडे की दर से बेच देता है। जो पीछे बच गया उसको एक पॉइंट बीस प्रति अंडे की दर से बेच देता है। कितने अंडे बचे पीछे? एक सौ चौबीस। प्रति एक को किस पर बेचा? एक पॉइंट बीस पर। दोनों का अगर गुणा करा लूँगा तो मेरे पास कुल मिलाकर एसपी आ जाएगी, कुल मिलाकर एसपी आ जाएगी। तो उसे कितने प्रतिशत या लाभ या हानि हुई है आपको फाइंड करना है, उसका लाभ या हानि क्या है ये आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो ये मुझे कुल मिलाकर सीपी तो मिल गई, सॉरी एसपी तो मिल गई, कुल मिलाकर सीपी भी निकालना पड़ेगा। तो उसने एक रुपए के हिसाब से कितने अंडे खरीदे? एक सौ चौवालीस अंडे। तो एक सौ चौवालीस रुपए उसकी क्या हो गई सीपी, भले टूट भले ही गए लेकिन उसका जेब से पैसे तो लगे ना उसके, बिच बिके नहीं वो, लेकिन पैसे तो लगे जब उसने खरीदे थे। तो सीपी में तो हम उन बीस अंडों को काउंट करेंगे, लेकिन एसपी के लिए हम काउंट नहीं करेंगे। अब इसको सॉल्व करना है, यहाँ से पॉइंट हटाकर नीचे दो ज़ीरो लगा दूं, ज़ीरो से ज़ीरो हट गया, दो से काट लो पाँच बार में, दो से काट लो छह बार में, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, पूरे रेशियो को पाँच से गुणा करा देता हूँ ताकि नीचे वाला पाँच हट जाए, नीचे वाला पाँच हट जाए। तो क्या कर रहा हूँ, पाँच से गुणा किया, पाँच चौक बीस यहाँ पर आ गया, दो पाँच चौक बीस और दो बाईस यहाँ पर आ गया, दो पाँच एकम पाँच और दो कितने हो गए सात, सात सौ बीस। यहाँ से पाँच हटा लूँगा क्योंकि पाँच से गुणा किया है मैंने, यहाँ पे पाँच से गुणा किया था, पाँच से पाँच कट गया। एक सौ चौबीस इंटू छह करना है, छह चौको चौबीस यहाँ पर आ गया, दो छह दूनी बारह और दो कितने चौदह, यहाँ पर आ गया एक, छह और एक कितने हो गए सात। सात सौ बीस रुपए की चीज कितने में जा रही है, सात सौ चौवालीस रुपए में जा रही है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ है, चौबीस रुपए का प्रॉफिट हुआ है। किस पर हुआ है, सात सौ बीस के ऊपर हुआ है। परसेंटेज में चेंज करने के लिए सौ से गुणा कर दिया मैंने, देखो सही है। अगर मैं इसको काटता हूं, ये तीन बार में कट रहा है, देखो जीरो से जीरो काट लूं अगर तो दस बटा तीन, दस बटा तीन का मतलब तीन से एक बटा तीन, तीन से एक बटा तीन प्रतिशत का प्रॉफिट, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। ऑप्शन ए और डी सेम दे रखा है, कोई बात नहीं, कोई भी एक टिक लगा दो, आंसर सही सही क्या होगा, तीन से एक बटा तीन प्रतिशत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल है हमारे पास, किसी वस्तु को रुपए इक्कीस में बेचने से एक व्यक्ति को क्रय मूल्य के बराबर प्रतिशत हानि होती है।
तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है ये ज्ञात करो। ये कह रहा है कि जब कोई व्यक्ति इक्कीस रुपए में किसी वस्तु को बेचता है तो उसका जो लाभ या हानि प्रतिशत है, हानि प्रतिशत है यहाँ पे तो उसका जो हानि प्रतिशत है वो सीपी के बराबर है। मान लो सीपी एक्स है तो उसकी जो हानि है ना, वो हानि भी एक्स प्रतिशत है। यही कह रहा है, देख लो, क्रय मूल्य के बराबर प्रतिशत हानि हुई। ठीक है? अब देखो यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स ठीक है? यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स सीपी सीपी के ऊपर नॉर्मली जो हानि होती है, वो हानि या लाभ हम किस पर निकालते हैं? सीपी पर निकालते हैं, ठीक है? यहाँ पे इक्कीस रुपए में कोई चीज़ बिकी है, एक्स रुपए की चीज़, हानि का फॉर्मूला क्या होता है? सीपी माइनस एसपी हानि का फॉर्मूला क्या होता है? सीपी माइनस एसपी तो सीपी कितनी? एक्स माइनस एसपी कितनी? इक्कीस। ये आ गई हानि। हानि में लगा दूँगा मैं एक्स का भाग तो मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ से? लॉस प्रतिशत मिल जाएगा। ये लॉस प्रतिशत इंटू सौ कर लूँगा, ये लॉस प्रतिशत हो गया, ये किसके बराबर दे रखा है? तो ये दे रखा है एक्स के बराबर, ये देखो एक्स के बराबर दे रखा है। अब कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व करना है, एक्स का मान निकालना है। एक्स का मान निकलेगा तो हमारा वही क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करते हैं, सौ अगर गुणा करा लूँगा तो कितना होगा, सौ एक्स, ठीक है, सौ एक्स माइनस का इक्कीस सौ, और ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, उस तरफ़ जाएगा तो यहाँ पे लिख दिया मैंने एक्स स्क्वायर। फिर कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये सौ एक्स इस तरफ़ आएगा, माइनस का सौ एक्स, ये इक्कीस सौ इस तरफ़ आएगा तो प्लस का इक्कीस सौ, बराबर में कितना हो गया ज़ीरो। देखो बराबर में कितना हो गया ज़ीरो। अब ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर करके देख लेते हैं एक्स की जगह। अगर मैं एक्स की जगह पचास रखता हूँ, देखो पचास रखता हूँ तो कितना आएगा इधर पच्चीस सौ। अगर मैं इधर पचास रखता हूँ पचास, तो यहाँ पे कितना आएगा पांच हजार, यहाँ पे इक्कीस सौ। क्या ज़ीरो हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ये आंसर नहीं है, ठीक है। इसके बाद इनमें से कुछ रख के देख रहा हूँ, तीस रख के देख लेता हूँ। तीस रखता हूँ तो ये कितना हो रहा है नौ सौ। तीस रखता हूँ यहाँ पे तो ये कितना हो रहा है तीन हजार। तीस अगर यहाँ पे तो रखने की जरूरत है ही नहीं, इक्कीस सौ। देखो ये ज़ीरो हो रहा है क्या, इन दोनों को जोड़ा तो तीन हजार प्लस तीन हजार माइनस तीन हजार कट गए, मतलब बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है। तो इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, यहाँ तक आने के बाद ऑप्शन रख लो। तो जैसे मेरे को पता चला ऑप्शन नंबर ए सेटिस्फाई हो रहा है तो ऑप्शन ए को टिक लगा दिया। आई बात समझ में? तो इस प्रकार से हमने टोटल 26 नंबर तक सवाल कर लिए हैं। I hope सही से समझ में आ गए आपको सारे के सारे। आगे आने वाले सवालों को हम अपकमिंग पार्ट्स के अंदर सॉल्व करेंगे। Thank you.
Please like, share, subscribe, digital Taiyari.